दोस्तों, आज की डेट में जितनी भी बड़ी कंपनियाँ हैं, बड़े स्टार्टअप्स हैं, ये WhatsApp Automation का यूज़ करती है बड़े लेवल पे कस्टमर्स के साथ इंटरेक्ट करने के लिए और अपनी सेल्स ग्रो करने के लिए। आजकल आपने देखा होगा, जब भी आप किसी एप्लीकेशन के साथ टिकट बुक करते हैं या फिर कोई प्रोडक्ट बाय करते हैं तो आपको WhatsApp पे नोटिफिकेशंस आ जाते हैं। इनफैक्ट आप इन कंपनियों के साथ WhatsApp पे ही बात कर सकते हैं, जो कि एक ऑटोमेटेड रिप्लाई होता है कंपनी से। तो ये जो ऑटोमेटेड रिप्लाईज होते हैं या नोटिफिकेशंस होते हैं, ये लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं और कंपनी की सेल्स इंक्रीज करने पे बहुत मदद करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्षित सेठिया और आप देख रहे हैं Social Seller Academy. आज की इस video में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप भी अपने बिजनेस के लिए WhatsApp Automation सेटअप कर सकते हैं। मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा WhatsApp Automation को सेटअप करने का, और इनफैक्ट इस video के एंड तक के आप समझ चुके होंगे कि कैसे WhatsApp से आप हज़ारों कस्टमर्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं और अपनी सेल्स को कंटिन्यूसली ग्रो कर सकते हैं। अब देखिए, WhatsApp या WhatsApp business application बहुत अच्छे ऐप है कॉन्वर्जेशन करने के लिए, लेकिन बड़े लेवल पे, बड़े स्केल पे सेल्स करने के लिए इनमें बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस है। आप बड़े लेवल पे ज़्यादा कस्टमर्स को ब्रॉडकास्ट नहीं कर सकते अपने मैसेजेस को, आप अपनी टीम नहीं क्रिएट कर सकते। इनफैक्ट बहुत बार ऐसा होता है कि जब आप बल्क में मैसेजेस सेंड करने की कोशिश करते हो तो WhatsApp आपका अकाउंट ब्लॉक कर देता है। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, WhatsApp ने इंडिया में सिर्फ एक महीने के अंदर तीन मिलियन से ज़्यादा अकाउंट बैन किया था। तो ऐसी सिचुएशन में ये बहुत ज़रूरी था कि कोई ऐसा सिस्टम आए जिससे जो छोटे बिजनेस ओनर्स है ये बड़े स्केल में WhatsApp पे सेल्स कर सकें, और इसीलिए WhatsApp ने WhatsApp Business API को लॉन्च किया। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये आया कैसे। तो सबसे पहले जब इंडिया में ऑनलाइन बिजनेस ग्रो हुआ तो WhatsApp ने देखा कि बहुत सारे लोग WhatsApp पे ही सेल्स करने की कोशिश कर रहे हैं, WhatsApp पे ही अपने कस्टमर्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं। तो WhatsApp ने एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया जिसका नाम था WhatsApp Business एप्लीकेशन। अब बिजनेस ऐप में बहुत सारे ऐसे फीचर्स थे जो ऑनलाइन सेलर्स की हेल्प करते थे, जैसे कि फ्लैग करने वाला फीचर था, ऑटो रिस्पॉन्डर था, आप अपनी प्रोफाइल बना सकते थे, आप कैटलॉग सेंड कर सकते थे। पर उसके बाद भी बहुत सारे लोगों को बड़े स्केल पे सेल्स मैनेज करने में बहुत प्रॉब्लम होती थी। तो WhatsApp ने WhatsApp Business API लॉन्च किया। API एक ऐसी की है जिसको वेरीफाई करने के बाद आप अपने WhatsApp नंबर को किसी भी CRM प्लेटफॉर्म के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और फिर बड़े लेवल पे सेल्स कर सकते हैं। तो इसीलिए आज इस video में मैं आपको WhatsApp API के लिए कैसे अप्लाई करते हैं ये बताऊंगा, और ये बताऊंगा कि कैसे आप WhatsApp API को एक प्लेटफॉर्म के साथ कनेक्ट करते हो और उस प्लेटफॉर्म पे अपने कस्टमर्स के साथ कैसे मैनेज करते हो। ये पूरी चीज़ आप अच्छे से समझ जाओगे तो आप इजीली अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हो WhatsApp के अंदर। तो ये सारी चीज़ें अभी मैं अपने कंप्यूटर में जाके आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूँ, लेकिन उसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस video को एंड तक के देखना, कहीं पे भी स्किप मत करना, और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। अब जैसे ही आपका WhatsApp API वेरीफाई होता है और आप उसको Interakt नाम के प्लेटफॉर्म के साथ कनेक्ट करते हो तो आपको कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड मिलता है। इस डैशबोर्ड में मैं इजीली अपने कस्टमर्स को देख सकता हूँ, यहाँ पे सारे कस्टमर्स आए हैं, और इस डैशबोर्ड से मैं बड़े स्केल पे, बड़े लेवल पे अपने कस्टमर्स को पूरा मैनेज कर सकता हूँ। हमारी जितनी भी सेल्स है वो इस डैशबोर्ड से ही मैनेज होती है। आप देख सकते हैं यहाँ से लाइन से जो जो कस्टमर्स ने हमको क्वेरी डाली है WhatsApp पे वो हमको दिख रही है यहाँ पे।
यहाँ पे कस्टमर का मैसेजेस दिख रहा है। यहाँ पे चाहूँ तो मैं अपने खुद का कोई भी मैसेज टाइप कर सकता हूँ, मैं कुछ भी नोट लिख सकता हूँ एंड इनफैक्ट यहाँ पे क्विक रिप्लाई भी इजीली सेंड कर सकता हूँ। तो दोस्तों whatsapp API लेने के लिए सबसे पहले आपको अपना फेसबुक बिजनेस मैनेजर को वेरीफाई करवाना होता है। एक बार जब आप अपना फेसबुक बिजनेस मैनेजर वेरीफाई करते हो तो वो आपका WhatsApp business नंबर पूछता है। आपको एक WhatsApp business नंबर डालना है वहाँ पे, जो कि फर्दर वेरीफाई होता है और फिर आप अपने फेसबुक अकाउंट को किसी भी प्लेटफॉर्म के साथ कनेक्ट कर सकते हो। तो WhatsApp business API के लिए अप्लाई कैसे करते हैं, इसका एक कंप्लीट ट्यूटोरियल मैं डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा, उसको देख के आप सीख जाएंगे। तो आपको इतना समझ आ गया होगा कि WhatsApp automation के लिए दो चीज़ की ज़रूरत है। सबसे पहली चीज़ WhatsApp business API और दूसरा आपका प्लेटफॉर्म। तो हम जिस प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हैं, इस प्लेटफॉर्म का नाम है Interakt. तो बेसिकली फेसबुक ने इंडिया में बहुत सारे registered WhatsApp business solution providers बना के रखे हैं।
Interact actually Reliance Jio Haptik की एक कंपनी है जो कि ऑफिशियल WhatsApp business API पे बिल्ट है, तो इसमें आपको कोई भी ट्रस्ट इश्यूज नहीं आएगा।
और इस प्लेटफॉर्म के अंदर आपको कंप्लीटली सारे टूल्स मिल जाएंगे जो आपको बड़ी लेवल के सेल्स करने पे हेल्प करेंगे। तो आइए मैं आप सभी को दिखाता हूँ कि हमारा पूरा सेल्स पैनल कैसा है इस प्लेटफॉर्म के अंदर। तो आपको कुछ नहीं करना है, एक बार जब आपका फेसबुक बिजनेस मैनेजर वेरीफाई हो जाए तो आप यहाँ पे स्टार्ट free trial पे क्लिक कर सकते हैं या फिर लॉगिन पे क्लिक कर सकते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा वेरिफिकेशन प्रोसेस है और उसके बाद आपको खुद का अपना डैशबोर्ड मिल जाएगा। तो देखिए ये हमारा अभी करेंटली डैशबोर्ड है, ये बहुत सिंप्लीफाइड डैशबोर्ड है। तो मैं आपको सारी खासियत बताता हूँ, सारे एडवांटेजेस बताता हूँ इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म के। आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइन से सारे जितने भी मेरे कस्टमर्स हैं उनकी क्वायरीज आपको दिख जाएगी। जो भी वो मैसेज मुझे भेजे वो मैसेज यहाँ पे दिख जाएगा। ये प्रॉपर एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप इजीली उनको रिस्पॉन्ड भी कर सकते हो, आप नोट्स भी ले सकते हो, आप अपने खुद का क्विक रिप्लाई बना के रख सकते हो। और जब भी आपको कस्टमर को सेंड करना है तो आपको सिर्फ स्लैश दबाना है, क्विक रिप्लाई ऑटोमेटिकली खुल जाएगा और आपको सिर्फ एक क्लिक करना है और वो देखिए टेक्स्ट वाले एरिया पे आ जाएगा और आपको सेंड कर देना है। इससे होगा ये कि आपका जितना भी सेल्स प्रोसेस है ये एकदम फास्ट हो जाएगा। इस पूरे प्लेटफॉर्म में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो आपको सेल्स इंक्रीज करने में मदद करेंगे। जैसे कि मैं बड़े लेवल पे ना यहाँ पे जितने भी कस्टमर्स हैं उनसे प्रॉपरली बात कर सकता हूँ। इनफैक्ट इसमें एक फीचर है जिसमें मैं थर्टी इमेज की अपनी प्रॉपर एक कैटलॉग को बड़े लेवल पर अपने सारे कस्टमर्स को ब्रॉडकास्ट कर सकता हूँ। तो उसमें प्रॉपर थर्टी इमेजेस चले जाएगी, डिस्क्रिप्शन चले जाएगा प्रोडक्ट का और बाइंग लिंक भी सारे कस्टमर्स को ब्रॉडकास्ट हो जाएगी। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर लगता है मेरे को इस सॉफ्टवेयर पे वो है यहाँ से आप अपनी सेल्स की टीम क्रिएट कर सकते हो। और जब भी मेरे पास कोई क्वेरी आए मैं उस पर्टिकुलर टीम मेंबर को असाइन कर सकता हूँ वो क्वेरी। तो जैसे हमारे तीन चार अलग अलग प्रोडक्ट्स हैं, जैसे हमारे कोर्सेज हैं, हमारे सॉफ्टवेयर्स हैं, तो हर हर एक प्रोडक्ट के लिए एक अलग सेल्स पर्सन है। जैसे कि हमारा एक टीम मेंबर है हिमांशु, वो कंप्लीटली कोर्सेज की क्वेरीज अटेंड करता है और इस सॉफ्टवेयर से मैं वो पर्टिकुलर क्वेरी को इजिली उसको असाइन कर देता हूँ। वैसे ही मुकेश है, वो कंप्लीटली सॉफ्टवेयर की क्वेरीज को हैंडल करता है। तो इस तरीके से हम बड़ी टीम बना के और मैसेजेस को असाइन करके इजीली अपने सेल्स को मैनेज कर लेते हैं। अब दोस्तों इस प्लेटफॉर्म में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं, आप इजीली अपने कस्टमर्स को टैग लगा सकते हैं। अगर आपकी खुद की वेबसाइट है तो आप सारे कस्टमर्स को नोटिफिकेशन सेंड कर सकते हो। आप एक बार में अपने सारे यूजर्स को, सारे कस्टमर्स को ब्रॉडकास्ट मैसेज सेंड कर सकते हो।
आप बड़े लेवल पे कैटलॉग सेंड कर सकते हो और जैसे कि मैंने बताया, आप बहुत सारे लोगों की क्वेरीज इजीली अटेंड कर सकते हो। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम में से शायद हर किसी को ज़रूरत पड़ती है, वो होती है बड़े लेवल पे व्हाट्सएप मैसेजेस सेंड करना अपने सारे ऑडियंस को, और वो भी आप काफ़ी ईजिली यहाँ से कर सकते हो। सिर्फ आपको एक ही चीज़ करना है कि आपका जो मैसेज है उसको अप्रूव करना है व्हाट्सएप से। व्हाट्सएप आपका मैसेज अप्रूव करेगा। एक बार आपका मैसेज वेरीफाई हो गया व्हाट्सएप की तरफ से, तो आप उस मैसेज को सारी अपनी ऑडियंस को ब्रॉडकास्ट कर सकते हो और इनफैक्ट उसमें छोटा सा एक कॉल टू एक्शन के लिए बटन भी लगा सकते हो। और दोस्तों ये जो पूरा सिस्टम है ये कंप्लीटली ऑफिशियल है, ये WhatsApp business API पे बना हुआ है और कंप्लीटली सिक्योर है। आपको सिर्फ तीन चीज़ करनी है अपना WhatsApp automation सिस्टम स्टार्ट करने के लिए। सबसे पहले आपको फेसबुक बिजनेस मैनेजर अपना वेरीफाई करवाना है। उसके बाद आपको एक व्हाट्सएप नंबर लेना है। याद रखिए वो व्हाट्सएप नंबर पे कोई भी एक्टिव व्हाट्सएप अकाउंट नहीं चल रहा हो। अगर कोई आपका एक्टिव व्हाट्सएप अकाउंट चल रहा होगा तो आपको डीएक्टिवेट करना पड़ेगा, मतलब आपको अपना व्हाट्सएप नंबर हटाना पड़ेगा। हमने तो ये किया था कि हमने एक नया नंबर ही खरीद लिया था कंप्लीटली WhatsApp business API के लिए। एक बार ये प्रोसेस होने के बाद आपको सिर्फ अपने फेसबुक को Interakt के साथ कनेक्ट करना है ईजिली और अपने whatsapp API को चालू कर लेना है। और उसके बाद आपको Interakt का कुछ इस तरीके का प्लेटफॉर्म मिल जाएगा जिसमें बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जिससे आप इजीली अपने सेल्स को ऑटोमेट कर सकते हो, बड़े लेवल पे कस्टमर्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हो, you know broadcast कर सकते हो, अपनी खुद की टीम क्रिएट कर सकते हो, कैटलॉग मैसेजेस सेंड कर सकते हो और बहुत सारी ऐसी चीज़ है जो आप ऑटोमेट कर सकते हो इस टूल से। इनफैक्ट अगर आपकी वेबसाइट है, चाहे वो शॉपिफाई पे हो या वू कॉमर्स पे हो, आप वहाँ पे व्हाट्सएप का एक विजिट डाल सकते हैं ताकि जो भी आपकी वेबसाइट विजिट करे वो सीधा आपके पास व्हाट्सएप पे आए और जैसे ही वो व्हाट्सएप की बटन पे क्लिक करेगा वो सीधा आ जाएगा आपके डैशबोर्ड पे। तो दोस्तों पूरी दुनिया आज की डेट में ई कॉमर्स से व्हाट्सएप कॉमर्स की तरफ बढ़ रही है और इसीलिए सारी बड़ी कंपनियां आज की डेट में व्हाट्सएप से अपनी सेल्स को ऑटोमेट कर रहे हैं। तो अगर आपको भी कॉम्पिटिशन में आगे रहना है, अपने बिजनेस को ग्रो करना है, तो आपको भी इस टेक्नोलॉजी को अपनाना पड़ेगा ताकि आप बड़े लेवल पे अपने कस्टमर्स के साथ इंटरेक्ट कर पाओ। I hope दोस्तों आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर पर्सनली हमें ईमेल कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और अगर हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में।